नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF news, मैं आपके साथ शबनम। हरियाणा में हारने वाली पार्टियों के बीच में अब राड़ शुरू हो गई है। एक तरफ आम आदमी पार्टी और कांग्रेस में मातम पसरा हुआ है, तो दूसरी तरफ BSP सुप्रीमो मायावती भी भड़क उठी हैं। मायावती किसी राजनीतिक पार्टी पर नहीं बल्कि जाट समुदाय पर भड़की हैं। मायावती का कहना है कि जाट समुदाय की गद्दारी की वजह से BSP का सूपड़ा साफ हो गया, BSP हरियाणा के चुनाव में जीत दर्ज नहीं कर पाई है। तो मायावती ने एक के बाद एक ट्वीट सोशल मीडिया पर किए हैं और अपने ट्वीट में जाट समुदायों पर निशाना साधा है। मायावती ने गद्दार शब्द कहकर भी ये संबोधित किया और सीधे-सीधे अपनी हार के लिए बीएस जाटों को जिम्मेदार ठहराया है। मायावती का कहना है कि अगर जाट समुदाय BSP को वोट देता तो शायद आज उसके खाते में एक सीटें चली जाती, लेकिन बता दें कि हरियाणा के चुनाव में BSP को 2% से भी कम वोट बैंक मिला है और एक भी सीट पर BSP का कोई भी कैंडिडेट जीत हासिल नहीं कर पाया है। अब मायावती ने ट्वीट करते हुए क्या कुछ लिखा है ये आपको बताते हैं। मायावती ने अपने ट्विटर पर लिखा कि हरियाणा विधानसभा आम चुनाव BSP व इनेलो के गठबंधन करके लड़ा, किंतु आज आए परिणाम से स्पष्ट है कि जाट समुदाय के जातिवादी लोगों ने BSP को वोट नहीं दिया, जिससे BSP के उम्मीदवार कुछ सीटों पर थोड़े वोटों के अंतर से हार गए। हालांकि BSP का पूरा वोट ट्रांसफर हुआ। उसके बाद उन्होंने लिखा, जबकि यूपी के जाट समाज के लोगों ने अपनी जातिवादी मानसिकता को काफी हद तक बदला है और BSP से एमएलए तथा सरकार में मंत्री भी बने हैं। हरियाणा प्रदेश के जाट समाज के लोगों को भी उनके पद चिन्हों पर चलकर अपनी जातिवादी मानसिकता को जरूर बदलना चाहिए, ये खास सलाह है। इसके साथ ही लिखा, BSP के लोगों द्वारा पूरी दमदारी के साथ ये चुनाव लड़ने के लिए सभी का हार्दिक आभार प्रकट करती हूं और आवश्यक करती हूं कि उनकी मेहनत बेकार नहीं जाएगी। लोगों को निराश नहीं होना है और ना ही हिम्मत हारनी है, बल्कि अपना रास्ता खुद बनाने के लिए तत्पर रहना है, नया रास्ता निकालेंगे। तो BSP सुप्रीमो मायावती ने सीधे सीधे इस हार के लिए जाट समुदाय को जिम्मेदार ठहरा दिया है और कहा है कि जिस तरीके से यूपी में जाट समुदाय की सोच बदली है और यूपी में जाट समुदायों ने BSP को भी जितवाया था और मंत्री भी BSP के कोटे से रहा, लेकिन अगर वही सोच हरियाणा के जाटों की बदल जाती तो BSP को हार का सामना नहीं करना पड़ता। तो एक तरफ आम आदमी पार्टी कांग्रेस पर ठीकरा फोड़ रही है, तो मायावती सीधे सीधे मैदान में उतरकर जाट समुदाय पर ठीकरा फोड़ने बैठ गई हैं और जमकर भड़ास निकाल रही हैं, क्योंकि मायावती का पिछले कुछ चुनावों से हाल उनकी पार्टी का बहुत बुरा हो चुका है, उनकी पार्टी का खाता भी इस चुनाव में नहीं खुल पाया है।
तो अब मायावती ने सलाह दी है पोस्ट करते हुए कि जाट समुदाय के लोगों को भी उस उनके नक्शे कदम पर नहीं चलना चाहिए, जैसे कि हरियाणा के चुनाव में अब होने देखने को मिला है। तो अब BSP सुप्रीमो मायावती ने सीधे सीधे जाट समुदाय पर हार का ठीकरा फोड़ दिया है। बता दें कि हरियाणा में जाट समुदाय, जाट जो है 25 फीसदी वोट बैंक है और 25 सीटों पर जाट समुदाय का अच्छा खासा प्रभाव है, जहां पर बीजेपी जो है 14 सीटें जीतने में कामयाब रही है, जबकि 10 सीटें कांग्रेस के खाते में जाट बहुल्य इलाके की गई हैं। तो सीधा सीधा जो फायदा मिला है वो बीजेपी को मिला है और बीजेपी इसी वजह से 48 सीटें जीतने में कामयाब रही है और सैंतीस सीटों पर कांग्रेस सिमट कर रह गई है। वैसे भी कांग्रेस की हार की अगर बात करें तो कांग्रेस ने सिर्फ फोकस जाट समुदाय पर लगाया था, हुड्डा परिवार को तवज्जो दी थी, तो गैर जो जाट समुदाय के लोग हैं उन पर एक गलत मैसेज पहुंचा और वो निराश हुए, जिसकी वजह से कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा है। और अब मायावती सीधे तौर पर जाटों पर टूट पड़ी हैं, जाटों पर उन्होंने निशाना साधा है और BSP की हार के लिए जाट समुदाय को जिम्मेदार ठहरा दिया है। फिलहाल जिस तरीके से मायावती ने अब सीधे ही तंज कसा है और जाट समुदाय के खिलाफ वो बोल पड़ी हैं, उसका रिएक्शन तो उन्हें झेलना पड़ेगा। उस पर आपकी राय क्या है, कमेंट कर अपनी राय हमें जरूर बताएं और तमाम अपडेट के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।